राज्य तक्णिकी आयोग को भेजेगा विभाग आरक्षन रोस्टर तयार कर रहा है आयोग अक्टूबर में बहाली का विज्ञापन निकालेगा दिसंबर या जनवरी से बहाली की प्रक्रिया शुरू होने की संभावना है इस बार ना तो लिखित परिक्षा ली जाएगी पर ना ही साक्षाकार होगा MBBS या अन्य संबंधित कोर्श से मिले अंकों के आधार पर बहाली होगी उल्लेखनी है कि सूबे में डॉक्ट्रों की भारी कमी है सरकार्य अस्पतालों में करीब 70% पद रिक्त है अगले दो-तीन महिने के बाद बिहार तक्निकी सेवा आयो के माधियम से हम चिकित्सकों की निजुक्ती की परक्रिया सुरू कर देंगे उसके बाद हमारे अस्पतालों में चिकित्सकों की संख्या बढ़ने लगेगी इसके पुर्व राजस्वात समीती के माधियम से भी एनेचेम के तहत हम विसे सग चिकित्सकों की निजुक्ती कर रहे हैं अभी तीन बिभाग गाइनोकोलोजी, पेडेट्रिक्स और एनेस्थेटिस्ट के 408 पदों की वेकेंसी निकल चुकी है जिसके आलोक में आवेदन आ चुके हैं उनकी भी निजुक्ति की प्रक्रिया एक मेहने के अंदर पूरी कर ली जाएगी तो स्वास्त बिभाग अब चिकित सकों की निजुक्ति के प्रियास की तरफ आगे बढ़ चला है और परिणा माने लाएगी